हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं halwa puri बनाने की रेसिपी। तो हमने यहाँ पे halwa puri बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे सूजी रख लिए हैं। सूजी को हमें फ्राई कर लेना है हल्का सा। सूजी जो है कच्चा सूजी है तो हमें फ्राई किया हुआ सूजी का हम हलवा बनाएँगे पूरी के लिए। halwa puri जो है बहुत ही आसान रेसिपी है, आप अपने घर में कभी भी बना के खा सकते हैं, बहुत टेस्ट होता है खाने के लिए। तो पूरी बनाने के लिए हमने यहाँ पे थोड़ा सा मैदा ले लिए हैं। मैदे के सहारे से हम पूरी बनाएँगे। तो हमने इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक दे देना है और कुछ सामग्री डालने की हमें ज़रूरत नहीं है। इसमें ज़रूरत के हिसाब से हम गर्म वाला पानी लिए हैं फुटता फुटता उसे हम डाल के इसको आटे को अच्छी तरह गूंदना है। तो हमें इसलिए गर्म पानी इसलिए लिया है कि हम जो पूरी बनाएँगे, पूरी जो है नरम नरम होगा। तो हमने यहाँ पे ठंडा पानी का अगर इस्तेमाल करेंगे, पूरी हमारा कड़क एंड टान हो जाएगा। तो हमने नरम करने के लिए हमने गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। तो हम देख सकते हैं यहाँ पे सूजी भी हमने अच्छी तरह से फ्राई कर लिए हैं। ये बिल्कुल कलर चेंज हो चुका है और यहाँ सूजी को हम एक बर्तन में निकाल के रख लिए हैं। तो पहले हम हलवा बना लेते हैं। हलवा बनाने के लिए हमने इसी कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डाल लिए हैं। देखिए थोड़ा सा पानी दे दिए हमने यहाँ पे। आधा लीटर हमने पानी दिए हैं। तो इसमें हम चीनी डाल के फिर पका लेंगे हलवा बनाने के लिए। बहुत ही आसानी से आप हलवा बना सकते हैं। ये भी अच्छा होता है, खाने में टेस्ट आता है। दो तेज़ पत्ते डाल लिए हैं इसमें और इलायची का टुकड़ा भी हमने दो डाल लिए हैं। पाउडर नहीं किए हैं, बस दो फाल करके ही डाल लिए हैं इलायची का टुकड़ा। अब चुटकी भर रंग डाल लेंगे, देखने में अच्छा लगेगा, कलर आएगा अच्छा। रेड कलर का रंग दे दिए हमने इसमें। और ये पानी जो है हमारा अच्छी तरह पक रहा है, चीनी वाला पानी बिल्कुल सीरा के जैसा ये पक रहा है। तो अब हम आटे को अच्छी तरह गूंद लेते हैं, तब तक का हम हलवा बनाने का जो पानी को अच्छी तरह पकने देते हैं। तो ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें पानी डाल डाल के आटे को गूंद लेंगे अच्छी तरह से। बहुत ही आसानी से हम halwa puri बना के घर में खाएँगे, बहुत टेस्ट होता है खाने में। हमारे यूट्यूब चैनल samrin kitchen को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए हमारे सारे वीडियो देखने के लिए। तो हमने यहाँ पे आटे को अच्छी तरह गूंद लिए हैं, देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल जैसे हम प्लेन चपाती रोटी बनाते हैं उसी तरह इसका गोला भी तैयार करना है हमें हल्का हल्का सा पेड़ा छोटा वाला। तो अभी हम थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको ढक के रख देंगे। ढक के रखने से दोस्तों हमारा जो पूरी है अच्छी तरह फूलेगा। तो ढक के इसमें रख लिए। तो हलवा के लिए आप देखिए यहाँ पे हम जो अच्छी तरह से इसे पानी पका रहे हैं तो इसके ऊपर में हम सूजी जो फ्राई करके रखे हैं डाल लेंगे। और इसको देर तक का अच्छी तरह हमें चलाते रहना है और अच्छी तरह पकाना है, बिल्कुल हलवा जैसे बनाते हैं।
तो ये पकाते वक्त ध्यान रखिएगा, सूजी का हलवा जब बनाते हैं तो वो छिटकता है, आपके मुँह में लग सकता है तो ध्यान से बनाइएगा इसे। अब देखिए ये बिल्कुल बन के आ चुका है और कुछ ही मिनट में हम गैस बंद कर लेंगे। अब यहाँ पे पूरियाँ तैयार करने के लिए हमने जो आटा ढक के रखा था, इसका छोटा छोटा हम एक पेड़ा बना लेंगे। बॉल के जैसे छोटे छोटे पूरी छोटे छोटे तो बनाएँगे हम, इसलिए ज़्यादा बड़ा भी नहीं साइज़ लेंगे छोटा छोटा पूरी गोल गोल इस तरह सा पेड़े के जैसा बॉल बना लेंगे। अब पूरियाँ बना लेंगे जैसे हम रोटियाँ बनाते हैं अपने घर में चपाती तो उसी तरह हमें आटा भी का रोटी तैयार करना है। बस इसी तरह हमें यहाँ पे रोटी तैयार कर लेना है। देखिए हमने यहाँ पे सारे रोटी को गोल गोल करके हमने यहाँ पे बना लिए हैं पूरियाँ। तो तलने के लिए हमने यहाँ पे कढ़ाई में ऑयल रख लिए हैं, वो भी गर्म हो चुका है। इसी में ही हमें पूरियाँ तलना है। देखिए हमने यहाँ पे सारे रेडी कर लिए हैं। अब पूरियाँ डालना इसमें शुरू कर देंगे। देखिए यहाँ पे कैसे हम पूरियाँ बना रहे हैं। इसे हमें धीमी आंच में बनाना है, ज़्यादा कड़क नहीं करना है। तो हल्का हल्का सा बस आटा आटा जो है कच्चा ना रह जाए पूरी हमारा तो उसी हिसाब से हमें पकाना है। ज़्यादा इसका कलर रेड भी नहीं आना चाहिए, वाइट वाइट में आना चाहिए। हम halwa puri बना रहे हैं। देखिए यहाँ पे बिल्कुल वाइट में है, बिल्कुल भी रेड हमने नहीं किए हैं। इसी तरह हमें बना के निकालने से हमारा जो पूरी है बिल्कुल नरम रहेगा, बिल्कुल भी कड़क नहीं होगा। बस इसी तरह हमें पूरियाँ तैयार करना है। बहुत ही आसानी से halwa puri घर में बना के खा सकते हैं। अगर हमारे वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आप भी अपने घर में इस तरह से आप halwa puri बना के खा सकते हैं। बहुत ही टेस्ट होता है, मज़ेदार, चटपट बन भी जाता है खाने में, अच्छा टेस्ट आता है इसका। हमने यहाँ पे थोड़े ड्राई फ्रूट में काट के रखे हैं, ओनली किशमिश और डेट्स यानी खजूर लिए हैं, बाकी कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है इसमें। आप चाहें तो डाल के खा सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। ये दोस्तों इसी तरह हमें पूरियाँ तैयार करना है। तो हमने यहाँ पे हलवा जो बना के रख लिए थे, तो यहाँ पे पूरी भी बना रहे हैं। तो इसको देखिए हमने इतना सारा पूरी यहाँ पे बना लिए हैं, तो इसको हम halwa puri को तैयार कैसे करेंगे देखिए यहाँ पे हलवे को हमने यहाँ पे छोटे वाले चम्मच ले लिए हैं, जिसमें यहाँ पे वन साइड हलवा लगाना है।
और थोड़ा सा खजूर का टुकड़ा इसमें डाल लेंगे और दो चार पीस छोटे छोटे किशमिश के टुकड़े। तो इस तरह बीच से फोल्ड कर लेंगे। ये हो गया हमारा halwa puri रेडी। तो इसी तरह से हमें सारा halwa puri रेडी करना है। आपको जितना हलवा अच्छा लगे उतना आप डाल सकते हैं। आप ऊपर से भी लगा के साथ में खा सकते हैं, वो भी बहुत टेस्ट होता है। यहाँ पे खजूर और किशमिश ओनली दो ही ड्राई फ्रूट हमने डाले हैं। देखिए हमारा पूरी जो है दोस्तों बहुत ही नरम है। यहाँ पे बिल्कुल हमने halwa puri रेडी कर लिए हैं और यहाँ पे कुछ बचे हुए पूरी भी रखे हैं और हलवे भी रखे हैं। एक्स्ट्रा आप जिस तरह चाहे खा सकते हैं। आप देखिए कितना नरम स्मूथ हुआ है। हमें यहाँ पे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हमारे चैनल samrin kitchen को। Thanks for watching.